जारकन के हजारी बाग का ये बीडियो सोशल मीडिया से लेकर मीडिया तक वाइरल है नव निर्वाचित पंचायत समिती सदस्र्सिकी जीद के जश्न में ये जिलूस निकाला गया था ये वीडियो भाजपा नेताओ और समर्थकों सहें, मीडिया संगठनों ने ये कहते हुए शेर किया कि जुलूस में शामिल लोगों ने पाकिसान समर्थक नारे लगाए हैं घटण के प्रवक्ता प्रतुल शादेव ने ये वीडियो ट्वीड करते हुए जार्खन में पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाये जाने का दावा किया भाजपर जार्खन के प्रदेश अध्यक्ष दीपप्रकाश ने भी ये वीडियो इसी दावे के साथ ट्वीट किया कई मीडिया संगठनों ने भी ये वीडियो ऐसे ही दावे के साथ चलाया है जिसमें Times of India, Republic, The Hindu, Times Now, Business Standard, अमर उजाला, दैनिक जागरन, नव भारत टाइम्स, प्रभात खबर, ABP Live, Z News, Z Bihar जारखन और Scroll शामिल है दक्षिन पंथी मीडिया संगठन आप इंडिया ने भी ऐसा ही दावा किया तो क्या वाकई में जारखन के हजारी बाग में पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगे थे ओल्ट न्यूज ने एक स्थाने बत्रकार के जर्ये शमीम अंसारी से संपर किया शमीम नव निर्वाचे पंचायत समीती सदस्य अमीना बीबी के बेटे हैं शमीम ने हमें 19 मई के कई वीडियोस भेजे इन्हें स्लो मोशन में देखने पर हमें मालूम चला कि जुलूस के दौरान छोटी चास जिन्दाबाद के नारे लगाए गए थे और इसके बाद निजाम अंसारी जिन्दाबाद, जग्दीश साब जिन्दाबाद, शमीम अंसारी जिन्दाबाद के नारे लगाए गए थे जिन्दाबाद, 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 जिन्दाबा चिता जिनदाबाद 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 शमी मंसारी ने आल्डनीूस को यह वीडियो स्टेटमेंट भी बेजा वैसे मानसारी किताहमाद अनसारी ग्रामलगनाप ऑritesलाटी थाने गवऴजी लाहजारी बाग, ज्हारक्षों का नियेसी हूँ मैं एक समाज सेविय हूँ और अभी पिछले कुछ दिनों में चुनाओ कॉंटिंग के दिन एक वीडियो वारिल किया गया है मेरे बिलुद्यों के द्वारा उसके बारे में मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ कि 19 तारी को जब कॉंटिंग था तो कॉंटिंग के बाद जब परिनाम आया तो मैं मेरी मम्मी के साथ अमरीना बीवी के साथ और मुख्या नजाम अनसारी के साथ कॉंटिंग हॉल से बाहर निकले और बजार समीति के बाहर जर्ष्ट जहां पुलिस प्रसासन की मौजूद्गी थी और छेत्र के बहुत सारे जगहों से वहां लोग मौजूद थे और हमारे गाउं से जो ग्राम लगनवा से हिंदू समाज के लोग हमारे मौली पाड़े ववा चोटन पाड़े ववा और जगदीश चा छोटी चा सुदेपासवान जी बागदेपासवान जी वगरा सब हमारे पुलिंग एजेंड थे और वहां हम लोग निकलने के बाद एक खुशी जाहिर टृम लोगों के दोारा मेरे करत्याओं के दोारा कुछ नारा लगाया गया और वो नारा सिर्म एकती बिसेश था चोटी चा जगदिश साव में अनसारी समीम अनसारी और मौmbol सर का नारा लगाया गया था लेकिन उसको कुछ असमाजिक तत्वों मेरे विरुद्यों पूरे राज्य में पूरे देश में इस वीडियो को वाइरल किया गया है मैं बता दूं कि मैं जहां से चुनाव जीता हूं मेरी मम्मी चहां से चुनाव जीती है वाम लोग दो घर मुस्लिम हैं और बाकी हमारे हिंदू भाई सब और कुल मैं 1040 भोट लाया और सभी हिंदू समाज हमको मदद करके चुनाव जीताए मेरी मम्मी को तो हम लोग कभी भी किसी भी किमत पे पाकिस्तान का नारा नहीं लगा सकते हैं नहीं लगाया गया है यह जो राज जी को और हजारी बाग जिल्ला को जो बदनाम करने का साजिस रचा गया है कुछ बिरोधियों ने और कुछ एक दल के द्वारा भी किया जा रहा है जो बिलकुल गलत है अभी मेरे साथ कुछ लोग मौजूद है जो पोलिंग एजेंट के तौर पर भी थे और वहां उन लोगों के मौजूदगी में ये नारा लगाया गया है जो वीडियो में भी आप लोग देख रहे होंगे इन जीवन में नहीं हो सकता है पाकिस्तान का नारा का जो ये जो वीडियो में वारल किया जा रहा है ये लोगों को और देश को राज को दिख्भर्मित करने का प्रयास किया जा रहा है इस वीडियो में छोटी राम भी मौजूद है जिनके नाम के नारे दोनों वीडियो में सब्सक्राइब कर रहा है सब्सक्राइब गलत वाट में सब जो कर रहा है सभी देशों को दिखा रहा है सब गलत है मेरे सामने कोई भी नारा लगा नहीं गया है पकिस्तान का नारा लगा नहीं गया है चोटी चाह यी बोला गया है जक्दी साव यी बोला गया है इसमें कोई भी नारा नहीं लगा दिया ऐनाइ से बात करते हुए हजारी भाग के गलतना ने लगाए नहीं हुआ है तो जैसा कि आपने देखा जार्खन के हजा्री भाग में निकले गए विजल जुलूस का वीडियो चूठे दावे के साथ शेर किया गया कि पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाए गए हैं जबकि वीडियो में कहीं भी पाकिस्तान शब्द नहीं है और एक बार फिर से कई प्रमुक मीडिया संगठनों ने बिना जाज किये ये गलत खबर पब्लिश कर दी झाल